सो यार व्हाट्सअप गाइस, और बताओ कैसे हो आप लोग। बहुत बहुत ज़्यादा स्वागत है आप सभी का एक और न्यू वीडियो के अंदर। सो यार इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूँ कि आप लोग अपने फ्री फायर में first vs first clash squad custom room को कैसे क्रिएट कर सकते हैं, यानी कि कस्टम रूम से आप लोग first vs first clash squad में कैसे लगा सकते हैं। तो यार आप लोगों के लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। अगर आपको नहीं पता कि कैसे लगाया जाता है first vs first clash squad custom room को, तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को यहाँ पे बताने वाला हूँ कि आप लोग कैसे क्रिएट कर सकते हैं इस कस्टम रूम को first vs first clash squad में। तो यार वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। तो अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट से गाइस लाइक कर दो, और चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से जरूर प्रेस कर लेना। तो चलिए आप लोगों को यहाँ पे बताता हूँ। तो सबसे पहले गाइस हम लोग यहाँ पे क्या काम करेंगे, हम लोग सिंपली यहाँ पर अपने इस मैप वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे एंड उसके बाद राइट साइड की सबसे नीचे की साइड में कस्टम वाले इस ऑप्शन पर सिंपली हम लोग यहाँ पर क्लिक आउट कर देंगे एंड उसके बाद यहाँ पर आप लोग को इस तरह का जो इंटरफेस है वो यहाँ पे आप लोग को देखने को मिल ही जाता है। एंड उसके बाद यहाँ पर आप लोग को क्या काम करना है कि आपको क्रिएट वाला ये जो ऑप्शन देखने को मिल रहा है आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक आउट कर देना है। एंड जैसे यहाँ पे आप लोग क्लिक आउट करेंगे इस क्रिएट वाले ऑप्शन पर, तब आप लोगों को यहाँ पे इस तरह का जो इंटरफेस है ना वो आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल ही जाता है। एंड उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को क्या करना है कि आपका यहाँ पर रूम नेम तो होगा ऊपर ही साइड में, लेकिन आप चाहे तो यहाँ पे पासवर्ड भी लगा सकते हैं अपने हिसाब से, जो भी आपकी इच्छा हो आप यहाँ पे पासवर्ड लगा दीजिए। एंड उसके बाद यहाँ पर आप लोग को क्या काम करना है कि ये जो तीसरे नंबर वाला गेम मोड का ऑप्शन है ना, यहाँ पे आप लोग को क्लिक आउट करना है। एंड उसके बाद यहाँ पे क्या काम करना है कि आपको सिंपली यहाँ पर गाइस क्लैश स्क्वाड को चूज़ कर लेना है, ठीक है। तो जैसे ही हमने यहाँ पे क्लैश स्क्वाड को चूज़ किया एंड नीचे की साइड में तरह तरह के मैप आ जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे चार पाँच मैप क्लैश स्क्वाड के आए हुए हैं, तो आप यहाँ से अपने हिसाब से मैप को चूज़ कर लीजिए। ओके गाइस, तो मैं यहाँ पर बैरमुडा ही रहने दूंगा। एंड उसके बाद यहाँ पर आपको क्या काम करने की, आपको यहाँ पर टीम मोड का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा solo duo squad six v six. तो यहाँ पे गाइस आपको क्या करना है कि आपको यहाँ पर सिंपली सोलो वाले इस ऑप्शन पर सिंपली क्लिक आउट कर देना है। ओके गाइस, तो आपको सिंपली यहाँ पर सोलो वाले ऑप्शन पर टिक कर देना है। एंड उसके बाद यहाँ पे आपको क्या काम करना है कि आपको अभी यहाँ पे कंफर्म पे टैप आउट बिल्कुल भी नहीं करना है गाइस। ओके, क्योंकि यहाँ पे आप लोगों को अगर आप यहीं से बना देंगे कस्टम रूम को, तो आपको इस रूम के अंदर unlimited gloo wall and unlimited ammo बिल्कुल भी यहाँ पे नहीं मिलने वाली। आपको गाइस काम क्या करना है, आपको जाना इस गेम वाले सेक्शन में एंड उसके बाद यहाँ पे आप लोग को इस तरह का जो इंटरफेस है वो यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे आप लोग राउंड को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो राउंड में यहाँ पर कर देता हूँ, यहाँ पर गाइस ग्यारह राउंड कर देता हूँ, ठीक है। एंड उसके बाद एचपी वगैरह को आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, दो सौ, पाँच सौ पचास एचपी कम ज़्यादा यहाँ से कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर 200 ही रहने दूंगा। एंड उसके बाद यहाँ पर मोमेंट स्पीड दिया गया है, तो मोमेंट स्पीड को भी आप यहाँ पे इसके परसेंटेज को कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर हंड्रेड परसेंट ही रहने दूंगा। एंड उसके बाद यहाँ पर बहुत सारे जो है वो ऑप्शन आप लोग को यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देखने को जंप हाइट का ऑप्शन आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो आप चाहें तो यहाँ पर अपनी जंप हाइट को, यानी कि अगर आप इसे और ज़्यादा कर देते हैं तो आपका जो कैरेक्टर है वो और भी ज़्यादा जंप करने वाला है इस रूम के अंदर। तो आप चाहें तो यहाँ से कर सकते हैं, बट मेरे को यहाँ पे हंड्रेड परसेंट ही रखना है। और अब यहाँ पर गाइस इस रूम के अंदर आपको जो सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी है ना, वो ये वाली है जो आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल जाती है, लिमिटेड एमओ वाली, जिसे आपको यहाँ पे नो ज़रूर से ज़रूर यहाँ पे कर देना है। आपका यहाँ पर यस ज़रूर होगा, आप देखेंगे तो ध्यान से, तो आपको यहाँ पे नो कर देना, नहीं तो आपको इस रूम के अंदर आप लोगों को यहाँ पे limited ammo and limited gloo wall ही मिलेगी। अगर आप यहाँ पे नो कर देंगे तब आपको यहाँ पर unlimited gloo wall and unlimited ammo मिलेगी इस रूम के अंदर। ओके, तो आपको यहाँ पे ज़रूर से ज़रूर नो कर देना है। एंड यहाँ पे आप लोग यहाँ से कैरेक्टर स्किल को चूज़ कर सकते हैं, इसे हम लोग यहाँ पर नो कर देंगे क्योंकि अगर यहाँ पे कोई बंदा आलोक एंड स्काइलर वगैरह लेगा तो उसका जो है स्किल वो काम नहीं करेगा इस रूम के अंदर। और अब कंफर्म पे टाइप करते ही गाइस आपका जो रूम है वो यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आप लोग इनवाइट पर क्लिक करके आप अपने अदर फ्रेंड को, यानी दूसरी तरफ जो आपका बंदा खेलेगा उसे यहाँ पे इनवाइट करके उसे बुला सकते हैं जिसको आपको खिलाना हो। ओके, एंड एक तरफ आप हो जाइए, एक तरफ आपका जो बंदा है यानी फ्रेंड है वो आ जाएगा। उसके बाद आपका रूम तैयार हो जाएगा फर्स्ट विस फर्स्ट। उसके बाद यहाँ पर आप लोग जैसे स्टार्ट कर देंगे आपका जो रूम है वो यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा कस्टम रूम। ठीक है गाइस, तो I hope आप सभी को ये सारी सेटिंग पता चल गई होगी कि आप लोग कैसे first vs first custom room clash squad में कैसे लगाकर खेल सकते हैं। तो I hope आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर से जरूर कर लेना। तो यार मिलते हैं फिर से किसी न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।